हेलो दोस्तों, नमस्कार। cgsavitrikooking and vlog पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मावा फैंसी मिठाई। तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और दिखने में सुंदर और बहुत लचीला रहता है ये मिठाई, और आप इसे एक एक हफ्ता स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। और इसका मैनेजमेंट सही है दोस्तों, मैनेजमेंट को आप सही रखिए, आप कभी मिठाई बनाने में फेल नहीं होंगे। तो मिठाई बनाने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, आखिरी तक देखिए, और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, जो भी नए हैं सब्सक्राइब कीजिए। या कि तो चलिए दोस्तों, मैं बिना देरी किए मावा फैंसी मिठाई आपको बना के दिखाती हूँ। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो के चलते आप उठ बीच के में छोड़कर ना जाए। चलिए बनाते हैं मावा फैंसी मिठाई। मिठाई बनाने के लिए मैं यहाँ पर ली हूँ कढ़ाई, और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक लीटर दूध। तो ये गाय की दूध है और ताज़ा दूध है, तो इसे इसमें हमें पानी नहीं मिलानी है। गाढ़ा गाढ़ा दूध को एक लीटर इसमें कढ़ाई में डाल देना है। और यहाँ पर मैं गैस को ऑन कर रही हूँ। तो यहाँ पर गैस को थोड़ा सा अभी हाई रखना है जब तक दूध नहीं उबलता। उसके बाद इसे लो करके मीडियम टू लो करना है। उसके बाद मीडियम टू लो ही रखना है हमारे गैस को। उसके बाद इसको हल्का हल्का भूनेंगे, मतलब ये औटेगा ये दूध, उससे अच्छा सा खोआ बनेगा। तो यहाँ पर मैं चम्मच डाल दी हूँ। तो यहाँ पर चम्मच को हिलाते ही रहना है। जैसे गैस ऑन हो गया ना, तो यहाँ पर चम्मच को हिलाते ही रहना है, चम्मच को छोड़ना नहीं है। अगर हम यहाँ पर चम्मच को छोड़ देते हैं तो दूध है जो कढ़ाई की तली में बैठकर जल जाएगी, और जला हुआ मिठाई तो बिल्कुल भी स्वाद नहीं आता। तो यहीं पर मैं लेती हूँ साठ से सत्तर ग्राम शक्कर है। यहाँ पर शक्कर की मात्रा साठ से सत्तर ग्राम है। अगर आप यहाँ पर मीठा कम या ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो शक्कर की मैनेजमेंट को बढ़ा या घटा सकते हैं। तो आप यहाँ पर मैनेजमेंट को सही रखिए। तो यहाँ पर हमारा दूध है जो उबलने लगा है। तो हम दूध में देखिए उबलने लगा है, तो ये दूध के किनारे है जो मलाई, उसको निकालते हुए हम कढ़ाई में चम्मच को चलाते रहेंगे और इससे बहुत अच्छा खोआ बनेगा। तो यहाँ पर चम्मच को आपको चलाते ही रहना है। थोड़ा सा मेहनत करो दोस्तों, मेहनत करोगे तो आपका जो मिठाई बना रहे हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ पर हो गई है दूध थोड़ा सा गाढ़ी, तो देखिए औंट गया है यहाँ पर दूध। तो इसको छोड़ना बिल्कुल नहीं है और इसको ऐसे ही चम्मच को चलाते रहना है। ये अभी थोड़ी सी और गाढ़ी होगी। तो यहाँ पर देखिए हल्का सा थोड़ा सा दिख रहा है ये। तो जैसे कढ़ाई के किनारे लगा है ना, उसको अच्छे से निकालते हुए बहुत अच्छे से इसे चम्मच को चलाते ही रहना है। थोड़ा सा मेहनत लगता है इसमें, चम्मच चलाना बंद नहीं करना है। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है ये खोआ हमारा। तो ये खोआ ऐसे ही गाढ़ा रहता है। तो यहाँ पर मेरे को लग रहा है ये लगभग होने लगा है, ये हमारे मिठाई बनाने के लायक हो गया। तो मैं इसमें मिला रही हूँ एक चम्मच फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर। तो आप यहाँ पर इलायची का पाउडर ही मिलाइए। और इसे मैं एक प्लेट में निकाल कर पंखे की हवा में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ये जैसे ठंडा होगा वैसा थोड़ा सा ये खोआ है जो कड़ा टाइप का हो जाएगा, तो उससे हमारी मिठाई जो बहुत अच्छी बनेगी। इसको ठंडा करने के बाद अच्छे से मसलना है। मसलने के बाद इससे मिठाई बहुत अच्छे से बनेगी। चलिए मैं इसको छोड़ देती हूँ पंखे हवा पे।
और यहाँ पर हो गया पंद्रह से बीस मिनट तो उसको मैं पंखे हवा से उठा के बहुत अच्छे से आटा का डो लगाते हैं ना, वैसे ही इसे अच्छे से मसल ली हूँ। तो ये देखिए इसकी चिकनाहट को कितना सुंदर दिख रहा है और जैसा आकार देंगे हम इसको वैसे ही बनेगा। तो इसको मैं दो भाग में डिवाइड कर रही हूँ और इसको एक लंबा शेप दे रही हूँ और इसकी एक छोटी छोटी लोई तोड़ूँगी। तो लोई को भी आप बहुत मस्त से बराबर ही तोड़िए, छोटी बड़ी नहीं तोड़नी है। तो जो मिठाई है ना, मिठाई बनाएँगे वो छोटी बड़ी में बहुत अच्छी नहीं दिखेगी, इसलिए इसका मिठाई का जो लोई है उसको भी बराबर तोड़ेंगे। तो मैं यहाँ पर सभी को लोई को तोड़ लेती हूँ। आप इसका ध्यान दीजिए कि कितना बड़ा लोई है, उसको कितना बड़ा बनाना है उसको। तो यहाँ पर बन गया, कम से कम यहाँ पर दस पीस लोई बना है एक लीटर दूध से। ज़्यादा नहीं बनता, एक लीटर दूध से कम से कम दो सौ या ढाई सौ ग्राम ही खोआ बनता है। तो यहाँ पर लोई को हथेली के बीचों बीच रख के मैं इसको अच्छे से घुमा रही हूँ और इसको मसलते हुए घुमाना है ताकि इसमें कोई क्रैश न रहे, कोई दरार न दिखे इसमें। अच्छे से इसको घुमाते हुए मसलते हुए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा खोआ है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, सॉफ्ट है। तो इसमें कोई क्रेक नहीं आ रहा है, जैसा हम इसको बना रहे हैं वैसे ही बन रहा है। तो इसको गोल आकार दे के इसको हल्का सा प्रेस करना है तो ये डिब्बा जैसा दिख जाएगा, जैसे ढक्कन रहता है ना वैसी टाइप का। तो देखिए छोटा छोटा बिस्किट जैसा ये बन रहा है। तो आप इसे गोल बनाना चाहें, गोल रखना चाहें तो वो गोल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हो गया है मिठाई बनकर तैयार। तो चलिए इसको अब मैं थोड़ा सा सजा देती हूँ। तो इसको सजाने के लिए मैं यहाँ पर ली हूँ चांदी वर्क। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है चांदी वर्क। चांदी वर्क बोलोगे किराने की दुकान पर तो आसानी से मिल जाएगा, साठ या सत्तर रुपये का पैकेट आता है। तो आप इसे ज़रूर लीजिए और इसमें चांदी वर्क लगाएंगे ना जब ही हमारा मिठाई है जो बहुत सुंदर दिखता है। तो आप देखिए मैं चांदी वर्क को कैसे निकाली तो वैसे ही निकालना है। इसके बाद इसको हल्का सा मैं रुई ली हूँ हाथों में और थोड़ा सा प्रेस कर रही हूँ इसके ऊपर ताकि चांदी वर्क मिठाई के ऊपर बहुत अच्छे से लग जाए और बहुत सुंदर भी दिखे। तो जितना सुंदर मिठाई दिखता है उतना हमारा मन करता है ना खाने का, तो वैसे ही इसे सुंदर बनाना है। तो यहाँ पर हो गया है चांदी वर्क अच्छे से सेट हो गया है। और यहाँ पर अब मैं इसको सुंदर थोड़ा सा लुक देने के लिए ली हूँ, कलर ली हूँ। खाने का कलर है रेड कलर, हल्का सा ऑरेंज रेड है ये। तो ये ली हूँ मैं, ढक्कन है जो बच्चे लोग के बॉटल का आता है ना दवाई का, वही वाला ढक्कन है। तो उसको धो ली हूँ अच्छे से और, और देखिए मैं कैसे इसमें डिजाइन दे रही हूँ ढक्कन ढक्कन से। तो आपके पास जो खाने का कलर होगा आप उसे यूज कीजिए, कोई ज़रूरी नहीं कि लाल ही दें इसमें कलर, तो आप इसका कलर भी बदल सकते हैं। और कलर किराने की दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाता है मार्केट से या आसपास की दुकान में आपके मिल रहा होगा, तो ज़रूर लीजिए और कलर इसमें ट्राई कीजिए। बहुत सारी कलर मिलते हैं, बहुत अच्छे अच्छे कलर मिलते हैं, तो जो आपको पसंद है उसे लीजिए। तो चलिए यहाँ पर हमारा कलर जो है वो कंप्लीट हो गया है, लग चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा बादाम लिए हैं, हम बादाम से इसको नहीं, पिस्ता ही है, हम पिस्ता से इसे सजाएंगे। अगर आपके पास बादाम है तो आप इसे बादाम से भी अच्छे से सजा सकते हैं, सुंदर लगता है। तो देख रहे हैं ना, यहाँ पर पिस्ता है जो उसको मैं बारीक कटिंग करी हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं पिस्ता को सजा रही हूँ। तो कितना सुंदर लग रहा है ना ये मिठाई, देख के बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो आप इस दिवाली इस मिठाई को ज़रूर बनाइए दोस्तों, और मेरे को कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव ज़रूर शेयर की शेयर कीजिए। और आप शेयर कीजिए तभी तो मेरे को पता चलेगा कि मेरे दोस्तों को मिठाई बनाने की रेसिपी बहुत अच्छी लगी। तो और अभी मैं दिवाली स्पेशल में बहुत अच्छी अच्छी मिठाई लाने वाली हूँ। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे नए नए मिठाई का वीडियो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँच सके और आप समय में पहुँचे तो आप बना भी सके। तो आप इस बार ज़रूर घर में मावा फैंसी मिठाई बनाएं। बहुत सरल है, बहुत आसान है। तो आपके साथ बहुत इसको मैनेजमेंट को सही रखिए, बन जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर हमारी मावा फैंसी मिठाई बनकर हो गई है तैयार। तो देख रहे हो ना, दिखने में कितना सुंदर है, वैसे खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। मुझे इंतज़ार रहता है कमेंट बॉक्स में। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, इसके लिए बहुत बहुत thank you. Video पसंद आया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, जो भी नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए से नए वीडियो आपके पास बहुत जल्दी से पहुंच सके और आनंद ले सके आप वीडियो का। तो मिलती हूँ दोस्तों आप लोगों के साथ नए वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय, thank you.